microsoft excel के इस lecture के अंदर जो पहली चीज़ हम देखने वाले हैं that is related to addins. Addins कितनी किस्म की हैं और कौन-कौन सी addins जो हैं हम यूज़ करके अपना data analysis जो है microsoft excel के अंदर बहुत ही कमाल बना सकते हैं। तो सबसे पहली बात यह है कि microsoft excel के अंदर जब भी आप काम कर रहे होते हैं तो आपको addins का यूज़ करना पड़ता है, जिनमें एक ad in जो है आज हम पहले देखेंगे, फिर दूसरी ad in देखेंगे, फिर तीसरी, फिर इसके तरीके से हम बाकी addins को देखेंगे। ये है microsoft Excel ऑफिस 365 आपके सामने हाजिर है। ऑफिस 365 के अंदर अगर आप टॉप पे फाइल पे जाएं, नीचे ऑप्शंस में जाएं और यहाँ पे addins पे क्लिक करें तो आपके सामने कुछ addins यहाँ पे ओपन हो जाती हैं, like this one Excel addins. मैं इस पे गो इन करूँगा और यहाँ से एनालिसिस toolpak की एक ad in है। ये बहुत ही मशहूर ज़माना ad in है जो आपके लिए बहुत ज़रूरी है जब आप data analysis कर रहे होते हैं excel के अंदर। तो मैं इस ad in को ओपन करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके सामने डेटा पे क्लिक करेंगे तो आपके पास data analysis ये इस तरीके से ये ad in जो है वो आ जाएगी। इसके नीचे आप देख रहे हैं कि मेरे पास सॉल्वर की एक ad in भी है। अगेन वही काम करते हैं, ऑप्शन में जाते हैं, जाने के बाद यहाँ पे addins पे क्लिक करते हैं, गो पे क्लिक करते हैं। अगर मैं इसको थोड़ा सा जूम इन करूँ तो यहाँ पे मेरे पास सॉल्वर ad in भी है और excel real x real stat भी है, इसको भी हम देखेंगे और बाकी addins को भी देखेंगे। तो फिलहाल मैंने सॉल्वर पे क्लिक किया और ये मेरे पास सॉल्वर एंड data analysis दो किस्म की जो मेरे पास है addins वो आ चुकी हैं यहाँ पे। ठीक हो गया, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। अब अगला काम ये होता है, जब भी आपने कोई data analysis पे काम करना होता है तो आप data analysis toolpak के थ्रू उसका स्टैटिस्टिकल एनालिसिस करते हैं, यानी कि ये data analysis toolpak है और इसके अंदर ये सारी की सारी जो खसूसियात हैं वो दी गई हैं, जिसमें डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स है, कोरिलेशन है, अनोवा है, सिंगल फैक्टर है, एफ टेस्ट है, हिस्टोग्राम है और बाकी काफ़ी ज़्यादा चीज़ें जो हम आज के दिन के अंदर चेक करेंगे। तो ये तो होगी पहली ad in जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस ad in को data analysis toolpak कहते हैं और इसको इंस्टॉल करने की आपको ज़रा भी ज़रूरत नहीं होती। ये ad in आपको ये मल्टीपल स्टैटिस्टिकल एनालिसिस जो हैं उनको करने में हेल्प आउट करती है। अब इस ad in के बारे में आप में से काफ़ी लोग जो हैं ऑलरेडी जानते हैं। इस ad in को यूज़ करना हर data Analysts के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि अगर आप खुद से फार्मूला बनाने लग जाएं या डिफरेंट किस्म के स्टैटिस्टिकल एनालिसिस करने लग जाएं then it will be not easy for you to understand कि किस तरीके से excel काम करता है, और जो घंटों का काम है वो मिनटों के अंदर ये addins जो है वो आपको करके देती हैं। अब ये ad in आपके सामने जो मैंने अभी आपको बताई data analysis toolpak, सबसे पहले जब भी आपने data analysis का काम करना है इस ad in को अपने पास यूटिलाइज करना है। ठीक है, अब देखते हैं हम सेकंड ad in.